हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Manish और आज के इस नए वीडियो में हम बात करेंगे इंस्ट्रूमेंट कंट्रोल सिस्टम के बारे में कि इंस्ट्रूमेंट कंट्रोल सिस्टम का काम क्या होता है और कौन कौन से जो पार्ट्स उसमें लगे होते हैं और जनरली उन पार्ट्स का काम क्या होता है। और साथ ही साथ जानेंगे कि कौन कौन से पार्ट्स में ज़्यादातर प्रॉब्लम्स आता है और प्रॉब्लम्स को कैसे सॉल्व किया जा सकता है, तो उनके बारे में आज बात करेंगे। उससे पहले अगर आप हमारे channel को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना, क्योंकि अगरबत्ती मशीन से रिलेटेड मैं कुछ इन्फॉर्मेशन आपको इस channel के ज़रिए से देते रहूँगा, तो channel को ज़रूर सब्सक्राइब करके रख लें। तो बात करते हैं टॉपिक के ऊपर। ये है हमारा वियतनाम बेस्ड हांगकांग मशीन, और मशीन के बारे में आपको कुछ तो जनरली नॉलेज होगा ही, और आज मैं इंस्ट्रूमेंट से रिलेटेड कुछ जानकारियाँ दूंगा आपको। तो ये है हमारा मॉडल नंबर ज़ीरो थ्री और वियतनाम जो मैन्युफैक्चरिंग है इनका जो कंपनीज़ है ये वियतनाम की है। तो बात करते हैं कि हमारी मशीन में कौन-कौन सा इंस्ट्रूमेंट पार्ट्स लगे होते हैं और उनका काम क्या होता है। तो ये हमारा है सबसे पहले AC Drive, और AC Drive का काम ये होता है कि आपका जो मशीन है तो मशीन का सबसे अहम पार्ट्स जो सबसे बड़ा रोल होता है वो है हमारा AC Drive का। और इनका काम होता है मशीन का जो ऑटोमेशन जो सिस्टम है, मतलब मशीन को एक कंट्रोल के रूप में चलाने का काम है, तो ये उनका इनका काम होता है। और सेकंड चीज़ है हमारा रिले। रिले भी एक टाइप का ऑटो कंट्रोलर है, और ये Relay Base जो पीछे आप सिस्टम देख रहे हो इसे Relay Base बोला जाता है, और ये सामने का हिस्सा जो है ये रिले है, जैसा कि मैं खोल के दिखाता हूँ आपको, तो इसे कहते हैं रिले। और इनका जनरली जो है काम होता है जो हमारा सप्लाई चेन होता है, मतलब जो बिजली की सप्लाई होती है उनको कंट्रोल अप करना और कंट्रोल करके एक मतलब सीमित जो बिजली की जो यूनिटें होती हैं उन यूनिटों के हिसाब से चलाना होता है। आप देखेंगे कि कभी-कभी हमारा जो है बिजली सप्लाई वोल्टेज या फिर हाई हो जाता है या फिर लो हो जाता है, तो ये उनको कंट्रोल में रखता है। तो ये है रिले सिस्टम। और तीसरा चीज़ है हमारा एडॉप्टर। एडॉप्टर का बेसिक काम होता है हमारा जो डीसी मोटर होता है, तो डीसी मोटर को ये ऑपरेट करता है और डीसी मोटर का कंट्रोलर भी यही है। डीसी मोटर का जो बेसिक फंड है वो ये तैयार करके चलाता है, और ये AC DC Adaptor इसे बोलते हैं। और कुछ ये स्पेसिफिकेशन जो है इसमें लिखे हुए हैं, वाटेज वगैरह, आउटपुट और इनपुट।
और कभी-कभी आप ध्यान दिए होंगे कि आपका जो डीसी मोटर्स है उसका स्पीड क्या है, चलते चलते स्लो अप हो जाता है। तो इनका स्पीड जो कंट्रोलर इसमें दिया हुआ है तो आप इसे भी कम या ज़्यादा करके अपने अकॉर्डिंग इसे तैयार कर सकते हैं। इसके बाद बात करते हैं हम कि कौन सा आपका जो इंस्ट्रूमेंट जो पार्ट्स हैं वो ज़्यादातर ख़राब होते हैं। तो ख़राब होने के लिए तो तीनों चीज़ जो इसमें लगी हुई है वो ख़राब हो जाते हैं। और अगर आपको इन सब चीज़ों से बचना है तो आपका जो सबसे बड़ा चीज़ है, जो बिजली की सप्लाई चेन है, उसको आपको एक सही मतलब एक सही <clears throat> वोल्टेज में आपको रखना होगा। और जो है हमारा AC Drive, इसमें भी प्रॉब्लम्स आते हैं तो इनको आपको ध्यान ज़रूर रखना है, क्योंकि ये काफ़ी महंगा है। मतलब देखा जाए तो इन सभी पार्ट्स में सबसे ज़्यादा महंगा ये है। और ये भी मेरा एक बार जो है रिपेयरिंग हो चुका है। और अगर इसमें आपका प्रॉब्लम आ रहा है मशीन में तो ये क्या कारण होता है मैं बताता हूँ। अगर इसमें प्रॉब्लम है तो आपका जो मशीन का जो सिस्टम है वो थोड़ा सा उल्टा सीधा हो जाएगा। मतलब कभी आपका मशीन उल्टा चलने लगेगा, या फिर हाई स्पीड में चलेगा, या फिर लो में चलेगा, या फिर आपके मशीन जो है शॉर्ट करेगा। मतलब इसमें जो है शॉर्ट होने का प्रॉब्लम आया था। तो जैसे मैं स्विच ऑन करता था तो ये शॉर्ट हो जाता था, मतलब मशीन जो है पूरी तरीके से कुछ देर चलने के बाद वो बंद हो जाता था। तो उस इसमें ये प्रॉब्लम आया था। और दो तीन तरीके से जो है इसमें प्रॉब्लम्स आते हैं, तो उनका आप ज़रूर ध्यान रखें। और सबसे बड़ी चीज़ है इसमें आपका जो बिजली चेन है, मतलब जहाँ से आपका बिजली का सप्लाई होती है, उसको आपको ध्यान देना है कि वो प्रॉपर सही वोल्टेज में है कि नहीं। और अगर ये प्रॉब्लम हो जाए तो इसको आपको कैसे रिपेयरिंग, मतलब कैसे इसको खोल सकते हो, उसके बारे में मैं थोड़ा बता देता हूँ। तो ये मैंने खोल लिया और आप ध्यान देंगे कि आप ध्यान देंगे कि इसमें मैंने जो है सीरियल वाइज नंबरिंग जो है किया हुआ है। तो इस तरीके से आपको भी कर लेना है, क्योंकि इसमें जो केबल्स है वो बहुत सारे हैं। अगर कोई केबल्स इधर उधर अगर चेंज हो जाए, मतलब दूसरे चीज़ का कनेक्शन दूसरे में लग जाए, तो ये आपका सिस्टम जो है पूरा ही ख़त्म हो जाएगा। तो इसको ध्यान रखना आप। इसमें कुछ टाइप का ऐसे नंबरिंग कर लेना, एक दो नंबर, तीन नंबर, चार नंबर करके। और निकालने के बाद आपका जो इंस्ट्रूमेंट्स जो रिपेयरिंग शॉप होते हैं, मतलब जहाँ जो है इंस्ट्रूमेंट संबंधित जो इलेक्ट्रॉनिक सामानों का रिपेयरिंग होता है, वहाँ आपका ये रिपेयरिंग हो जाएगा। और रिले की बात करते हैं तो रिले अगर प्रॉब्लम करे, अगर वोल्टेज के कारण ही ये भी प्रॉब्लम करता है, और अगर ये प्रॉब्लम करे तो ये का इसका जो है स्पेयर पार्ट्स जो है मिल जाता है, उसे आप चेंज कर सकते हैं। एडॉप्टर, एडॉप्टर भी आपको इसका कोई रिपेयरिंग सिस्टम नहीं है। अगर आपका रिपेयरिंग हो जाता है तो अच्छी बात है, लेकिन इसको चेंज करना ही पड़ता है।
तो अगर ये प्रॉब्लम हो तो आपका डीसी मोटर जो है काम करना बंद कर देगा और इसे आप चेंज करके फिर नया जो है उसको लगा सकते हैं। तो इस वीडियो में आपको इन इंस्ट्रूमेंट सिस्टम के बारे में समझ में आ गया होगा और ये वीडियो आपको थोड़ा हेल्पफुल लगा होगा तो हमारे channel को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो मिलते हैं कुछ नए टॉपिक के साथ में, तब तक के लिए धन्यवाद।